नमस्कार, very good evening to all of you, welcome to Advait Education, मैं आपका दोस्त तरून, especially आज आज आपके लिए लेकर आए हूँ करण सफारी, इसमें हम देखेंगे कि पिछले सब्ता की प्रमुख जो चर्चित घड़ना करम रहे हैं, साधी साथ हम चर्चा करेंगे, 11 से 18 अपरिल के बीच कौन से प्रमुख जो दिवस आते हैं, जो celebrate किये गए हैं, क्योंकि देखो, current effects के साथ आपको static GK भी रखना important है, बहुत important हो जाता है आपका exam point review से, तो वो सारा चीज अपन cover करने वाले है, one by one, आप लोगों का demand था कि sir, current interface की classes लेके आई जाए, तो उसे demand को fulfill करते हुए हमने ये series शुरू किया है, जो कि हर Sunday इसी time पर आने वाला है, तो बने रहे हैं तक मेरे साथ, कि कि और अगर ये हमारे वीडियो पसाने दा, तो please इसको like और share जरूर करिए, तो चलिए सबसे पहले हम नजर डालेंगे, आज की सुरुकियों पर हम पहले one by one देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ पढ़ने वाले है, सबसे पहले हम देखेंगे, कि भारत सरकार द्वारा कोरोना की जो तीसरी vaccine है, उसको भी मंजूरी दे दी गई है, वो कौन सा vaccine है, कहां से आ रहा है, इसके पहले कौन कौन से vaccine, already इंडिय किये जा चुके हैं, हाँ न, किया जा रहा है, उसका चर्चा हम करेंगे, इस slide में details है, ठीक है, second जो हमारा news रहने वाला है, वो है आपका मानस app, मानस app के बारे में, ठीक है, मानस app जो है, वो क्या चीज़ है, किसके तोरा launch किया गया है, क्यों launch किया गया है, अपन detail में देखेंगे कि, जो हमारा हिंदु न वर्ष है, चैत्र शुक्ल प्रतिपदा को मनाया जाता है, देश के विभिन्न हिस्सों में इसको अलग-अलग रूप में, अलग-अलग तेवारों के रूप में मनाया जाता है, उस पर पन चर्चा करने वाले है, चौता जो हमारा news होने 2020, तो उसके आधार पर कहां कहां किस की जग़ा पे इसको शिप्ट किया गया है, वो हमारा अगला जो news होने वाला है, वो हम देखेंगे कि हमारा जो next CEC, यानि Chief Election Commissioner किनको बनाया गया है, किनको नियुक तक किया गया है, CEC क्या होता है, ठीक है, अपका Constitution में, किस पार्ट में इसका वर्णन किया गया है, क्या कि इनके अधिकार है, क्या कि इनके पावार है, वो सब चीजिस में हम देखने वाले हैं, अपना जो next news होने वाला है, कि टीका उत्साओ, पी ए मोदी ने एक अभी उत्साओ की शिरुआत किया है, जिसका नाम है टीका उत्साओ, 11 से आपका news होने वाला है, वो होने वाला है, जालिया वाला बाद हत्या कांड के अधार पर, क्योंकि 13 अप्रेल 1919 को यह बहुत एक भायाना घटना घटी तुई भारती इतिहास के संदर में, उस पर थोड़ा सा नजर डालेंगे हम लोग कि क्या था जालिया वाला बाद हत्या कांड, अगला जो हमारा news होने वाला है, अपन हम इसे देखेंगे, जो BAFTA award है, यानि British Association का फिल्म और टेलिविजन का award, उस पर हम देखेंगे कि कौन-कौन सी फिल्म ही थी, कौन से director, कौन से आपके actor, actress जिनको best award मिला है, जिनको first award मिला है, वो अपन चर्चा करेंगे, और आज हमा किया है, उसमें क्या-क्या terms है, ठीक है, रेपो रेट, reverse रेपो रेट, क्या-क्या चीज होता है, ठीक है, तो डेट आप को याद नी रखना है, बड़ उसके जो conceptual part है, वो याद रखने है, बहुत माज़ा आने वाला यार, फ्लीस class तक बने रही है मेरे साथ, ठीक है, तो च आ रहा था है कि हम बहुत सारे जो क्या बोलना चीज है, अपने उपग्रा है, ठीक है, सैटलाइट है, तो हम उसको नाम देते हैं, ठीक है, आरिया भट भी आमने रोहनी दिया, ठीक है, सिमिलरली इस पूतनिक जो था, रश्या का फॉस्ट आपका क्या था, सैटलाइट था ठीक है, उनका इसपेशली वहाँ का जो कंट्री का नाम है वो, तो उसी के अधार पर इन्होंने अपने एक वैक्सीन का नाम दिया, जिस वैक्सीन का नाम है, स्कूतनिक वी, ठीक है, जुन जुलाइ तक इसकी खेप आने की संभावना है, और एक ट्रायल में पाया गया था कि लगबग 91% सकसेस रेट है इस वैक्सीन का, चीक है, तो उसी को आधार मानती हो, यानि उसको देखते है भारत सरकारनी क्या क्या है, इसको सहमती दी है, इसके पहले भी हमारे यहाँ दो वैक्सीन अलड़ेडी चल रहे थे, चीक है, जो चल रहे हैं, है ना, सबसे पहला नंबर वन जो है आपका, यहां देख सकते हैं, यह आपका कोविट शिल्ड और सेकंड वन है आपका कोवैक्सीन, आप लोगों ने लगवाया भी होगा, या फिर आपके पैरेंट्स ने लगवाया होंगे, चीक है, तो कौन-कौन इसको बनाया है, यह भी पूछा जा सकता ह इसमें यह नहीं कि जो चीज एक्जाक्ली दिया वही आपको पुछा जाए, इसमें यह भी पुछा जा सकता है, कि भाई देखो इसे रिलेटेड मतलब करण्ड का भागी वही होता है, आप बेस्ट करण्ड एफ़र कैसे पढ़ सकते हैं, किवाल वो चीज मत पढ़िए जो और जो को वैक्सिन था, इसको किसने बनाया था, इसको बनाया था आपका भारत बायोटेक ने, उसमें लिखा रहा था, याद रखना, ठीक है, आप जब देखेंगे उसमें वैक्सिन में, तो वहां पे लिखा रहेगा भारत बायोटेक, और इसका जो हैट का हैधराबाद, याद रखने हैं ठीक है पूछा जा सकता है किसका हैट पर कहां पर इस्थित है तो इसके पहले दो वैक्सिन जो अल्रडी यूज में हम कर रहे हैं वो है आपका COVID शिल्ड ठीक है एंड को वैक्सिन जो तीसरा में इंपोर्ट करने वाले वह है आपका यह कहां से लाय जा रहा है इसको रशिया से थोड़ा सा देख लेते हैं कि स्पूतणिक भी क्या चीज है ठीक है इसके बारे में चब्या वो है आपका GAMALIER National Research Institute of Epidemiology and Microbiology और यह कहां परिसीत है यह है आपका मास्को में तो सीधी सी बात है मास्को मतलब कहां पर हो गया यह रश्या पर तो याद रखना कहां पर है यह मास्को पर यह रश्या पर ठीक और इसमें डिफरेंट दो वाइरस का यूज़ देखो एंटी वाइरस या फिर जो वैक्सिन होते है चीक है उसमें वाइरस का कुछ न कुछ अंशिश शामिल किया जाता है तो इसमें एक important वाइरस पूछा जा सकता है साइंस के लिए भी बहुत important है यह कि एडेनो वाइरस क्या चीज़ है simply पूछा जा सकते है तो जो एडेनो वाइरस होता है इसका जो common symptoms रहता है cough and cold रहता है याद रखना जो सर्दी खासी लगता है तो यह था आपका sputnik V के बारे में हमने देखा ठीक है अगला जो हमारा news है वो है आपका manas app clear है manas app इसको launch किसके द्वारा किया गया याद रखना principle scientific advisor clear है भारत के प्रधान आपकी जो रहते हैं आपके प्रधान वैग्यानिक सलाहकार clear है वैग्यानिक सलाहकार से याद रखना जो पहले आपके प्रधान वैग्यानिक सलाहकार थे हमारे विसाइल मैं कौन? Dr. APJ. अब्दुलकलाम first number के थे ठीक है अभी जो है recently है उनका नाम है के विजयरागवन याद रखेगा नाम है के विजयरागवन सबसे पहले कौन थे पता है मैंने? डॉक्टर एपी जए अब्दुलकलाम अभी जो हाल में फिलाल में के विजए रागवान तो एक मानस एप लाउंच किया गया है नाम से सपस्ट है ये मना इस्तिती से यानि आपका mental health से संबंदित है इस एप की बारे में थोड़ा से हम चर्चा कर लेंगे क्या है इसका फुल फॉर्म है mental health and normalcy augmentation system फुल फॉर्म भी कई बार तो को एससी के जो एक्जाम्स रहते हैं उसमें पूछ दिया जाता है कि इसका फुल फॉर्म क्या है तो याद रखेंगे क्या है mental health and normalcy augmentation system गॉट इट चलिए किसने इसको develop किया था नहीं किसने निश्पादित किया था कौन कौन थी जो मिलके बनाया था तो दो-चार नमें दम कौमा ने वो याद रखेंगे गा सबसे पहले जो नाम है आपका निमाज ठीक है फिर है आपका CDAC और यह है आपका FMAC है ना इसका full form देख लेंगे अपन निमाज जो होता है वो होता है आपका National Institute of Mental Health and Neuroscience ठीक है जिसका जो headquarter है वो कहाँ पर है बैंगलोरो पे प्लीस note down करते चलिए full form पूझा जा सकता है National Institution of Mental Health and Neuroscience clear है आपका जो CDAC है CDAC मतलब यहाँ पे जो लिखे है हमने CDAC इसका भी आपने कई बार देखोगा पूझे में है यह है ना इसका जो full form होता है आपका Center for Development of Advanced Computing ठीक है Center for Development of Advanced Computing और AFMC है ना AFMC इसका भी जो headquarter हो कहाँ पर है पूझे पर है ठीक है यह सारा उसका logo दी हुए है यह आपका मिनांस का है यह आपका CDAC का है यह आपका AFMC का है तो यह होता है आपका Armed Force Medical College जो आपके शसस्त्रबल होते हैं जो आपके पैरा-मिलिटरी forces होते हैं उनसे संबंधित college जो रहता है उनको बोला जाता है Armed Force ठीक है तो उसी के अधार पर एक college है तो आपका CDAC और AFMC इनका जो headquarter वो है आपका पुने में ठीक है और आपका निमाज का जो headquarter है वो है आपका कहां पर बैंगलरू में तो headquarters भी आप याद रखिएगा चले आगे बढ़ते हैं आपन ये जो epidemic जो अभी चल रहा है मतलब जो महामारी चल रही है इसके कारण ये एक research है एक research company जिसका नाम है आपका प्रैक्टो तो ये प्रैक्टो ने क्या research किया है कि हाल फिल हाल में इस महामारी के कारण जो यूवा अवस्ता के लोग है मतलब जितका age group जो रहता है 21 to 40 के बीच है 21 से 40 वर जिसको अपन youth category में count करते हैं उनमें ये problem बहुत ज़्यादा देखी गई है क्या हो था depression का सिकार हो जाता है मैं रहूंगा कि नहीं बचूंगा कि नहीं क्योंकि आपने देखा होगा corona का जो second wave है वो क्या कर रहा है इस age group वालों को क्या कर रहा है ज़्यादा effect कर रहा है बट यार प्लीज आप positive रही है आप ज़्यादा इधर उदर डरने की सोचने के जुरत नहीं क्योंकि ऐसा माना भी जाता है psychologically कि जितना ज़्यादा आप डरेंगी जितना ज़्यादा आप सोचेंगे उतना ही ज़्यादा क्या होगा आपके अंदर वो डर बैठेगा वो चीज आपको परिशान करेगा तो हाल फिलाल में जो recent आपका research हुआ है मनोवै ज्यानिकों की संख्या इनी doctors जो रहते हैं आपके psychology वाले उनकी संख्या में भी increase कितना हुआ है आपका 6-6-5% मतलब आप समझे कितना ज़्यादा problem होने वाल है तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार द्वारा यह एप launch किये गया है मानस एप किसे संबंदित है याद रखेंगे आपके आपके जो वाइस प्रेसिडेंट है हमारे वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने अलग जो शेत्रों में मनाया जाता है जो परव है जैसे के उगादी है बुड़ी पढ़वा है चैत्र शुक्ल प्रदिपदा है आपका साज भी हुँ है चेरी बोया है इन सभी चीजों के लिए उन्हेंनों क्या क्या ग्रिट किया है एक चीज़ याद रखेंगे हमारे जो हिंदू नव वर्ष है वो कब शुरू होता है अपने मानते हैं चैत्र शुक्ल दो पक्ष माना जाता है आपके हिंदू नव वर्ष जब आप पढ़ेंगे हैं आपको याद रहना चाहिए जैसे कि इंगलिश के जो बारा महने होता है सेम हिंदी के आपके बारा महने होता है कौन कों से होता है चैत्र, बैसाग, जेट, असाड, सावन, भादो, क्वार, कातिक, अगहन, पूस, मास और पागुन ठीक है तो जो स्टार्टिंग होता है वो होता है आपका चैत्र से होता है बट, जो हमारा पंद्रह दिन का जो टेने हो रहता है न, पखवारा जिसको बोला जाता है ठीक है वो जो रहता है, वो दो पाड़ में पन तोड़ते है इसको, एक होता है अपका कृष्नपक्ष और एक होता है अपका सुखलपक्ष Got it तो याद रखना कृष्ण पक्ष पहले आता है देन आएगा आपका शुक्ल पक्ष इसका रीजन क्या है कृष्ण मतलब आपने सुनाओगा भाई अंधेरी रात है यहाँ पे जो मून रहता है जो चंद्रमा रहता है चंद्रमा के इस्थिती के है मून का जो पॉजिशन रहता है उसी के धार पहे हम डिवाट करते हैं कि कौन सा कृष्ण पक्ष होगा कौन सा अर जो फुल मून रहता है जिसको अपन क्या बोलते है पूर्णी मा तो शुक्ल पक्ष में स्टार्टिंग का पहला दिन जो रहता है ठीक है ? याद रखना चैत्र-कृष्ण-पक्ष से हमें हम लोग चैत्र-कृष्ण-पक्ष कह प्यंते ? जिस दिन आप Holy Celebrate करते हैं होली का म Duch आते हैं पागुन की जो पूर्णिमा है, पागुन मास जो रहता है, उसकी पूर्णिमा वाले दून हमे ह LIKE कर पहले दिन ए लक़ता है श्राक्टाई रहता है औगे बढ़ते हैं हम लोग देखते हैं इसमें कौन-कौन से जो नौवर्ष की रूप में मनाया जाते है ठीक है अच्छे भी याद रिखना ये 2078 यानि आपका जो एर जो नया लगा है विक्रम समवज इसको बोला जाता है 2078 नौवसमवतसर यानि ये कुछ निये नौवसमवतसर जिसको बोला गया है इससे गुड़ी पढ़वा के नाम से क्लियर है नेक्स्ट जो बैसाखी पंजाब में किस नाम से मना जाता है इसको बैसाखी की नाम से बंगौल में चले जाएए वहाँ पर मनाएंगे नब बर्ष के नाम से असम में जब हम जाते है करनाटा का में इसको किस के नाम से मना जाता है उगादी के नाम से clear है आंधरा में भी इसको अपन उगादी के नाम से मनाते हैं तमिल नाडू में हम चले जाते हैं आप ए उथंडू के नाम से कश्वीर में जब हम चले जाएंगे नौर्थ इस्ट में नौर्थ रिजन में तो असाम वाला जो शेत्र है ना असाम हमने इंडियन जेग्राफिय में देखा था कहां पर है असाम का लोकेशन वहां पर आपकी जो फेमस नैशनल पार्क है जैसे मानस है काजी रंगा है और अंग है तो इन शेत्रों में पाया जाने वाले गैंडों को उनकी क्या प्रजाती के अधार पर या फिर उनकी संख्या के अधार पर जैसे कहीं पर अगर जादा है अपन इंवारिमेंट में पढ़ेंगे अलफा बीटा गामा करके अलग अलग क्या होता है कि इस्तान अंतरन होता है तो उसमें अपन देखेंगे डिटेल में तो कहीं पर जब जादा रहता तो की संख्या को balance करने के लिए एक vision यानि एक mission सुरू किया गया था जिसको बुला गया था Reno 2020 ठीक है Reno 2020 या फिर RIO 2020 ठीक है तो इस mission के अंतरगत क्या किया गया था कि Gando को सरक्षन करने के लिए एक mission की सुरुवात की गया थी जिसके तहत अलग अलग शेत्रों से Gando को क्या किया गया इस्थाना अंतरित किया गया ओके थोड़ा सा देख लिएते हैं कि यह क्या vision है यह ठीक है IRV 2020 के अंतरगत इसके अधार पर इस संख्या को यह नहीं इनकी जो जन संख्या थै पॉपुलेशन था Gando का यह नहीं प्रेणों का उनको कितना करने का लक्ष भुषि था 33,000 ठीक है और इसी के लिए जो चार अलग अलग आपके जो रिजर्व थे और है ना बाइवस्फेर रिजर्व स्वरी नैशनल पार्क थे और आपके जो सैंचुरी थे ठीक है century में कौन सा century था ये याद रखना Pabitora clear है क्या नाम है इसका Pabitora century है और बांकी की जो तीन है वो है आपके national park ठीक है राजिव गांधी औरांग national park ठीक है फिर है आपका काजी रंगा national park और next आपका मानस national park ठीक है तो यहाँ पर क्या किया गया था साथी साथ ये भी याद रखेंगे कि रोहित शर्मा हाना hitman जो cricket देखते हैं उनको पता होगा जो रोहित शर्मा थे उनको भी इनका brand ambassador नियुक्त किया गया था हाना रोहित फॉर रिनो के नाम से तो ये भी पुछा जा सकते है कौन सा क्रिकेटर है जिसको इसके लिए अपॉइंट किया गया था तो वो था आपका रोहित शर्मा क्लियर है चले आगे देखेंगे हमारा जो नेक्स्ट है वो शुशील चंद्रा जो है उनको क्या किया गया है चिफ इलेक्शनर कमिशनर है ना यानि आपका प्रमुक्या मुक्या चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है कौन अपॉइंट करता है याद रखना प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है इसको कौन भारत का प्रेसिडेंट यानि राश्टर पती कौन है भी महामहिम रामनाथ कोविन ठीक है वो क्या करते हैं प्रेसिडेंट जो रहते हैं वो CEC यहनी Chief Election Commission को क्या करते हैं वो अप्वाइंड करते हैं ठीक है तो हाली में जो वो कौन है, सुशील चंद्रा है, इन्होंने किसका इस्थान लिया है, याद रखना पूछा जा सकता है, कई बार देते हैं, कि किन को इन्होंने सब्स्टिटूट किया नहीं, किन के बाद या फिर इसके पहले कौन थे, तो वो थे आपके, सुनील अरोडा, याद रखेगा, चले देख लेते हैं, कि भारत का जो चिफ election commissioner होता है, वो क्या होता है, क्या क्या चीज़ें हैं, है न, constitution में, उसके बारे में, क्या क्या चीज़ें दी गई है, तो भारत की जो टोटल 22 parts हैं, उसमें इनका जो उलेक है, वो है आपका 15th, 15th भाग में इसका उलेक किया गया है ठीक है, और कौन-कौन से जो articles हैं, जिसमें शामिल हैं, 324 से 329, याद रखना, ठीक है, static gk का constitution का भी पार्ट हो जाता है, यह पूछा जा सकता है, जरली clear, और इनका जो काम है, वो क्या रहता है, election commission का जो काम रहता है, वो रहता है, भारत में विबिन्न चुनाओं का आपके state है, assembly के चुनाओं हो गया, ठीक है, तो यह सारे जो चुनाओं है, वो कौन conduct करवाता है, यह आपका election commission, याद रखना, confuse मत होना, central level के जितने भी चुनाओं है, आम चुनाओं है, वो तो कराएगा ही, सांथी जो राज्यों में चुनाओं होते हैं, जिस जिस राज्य पंचायती राज सिस्टम हो गया, या फिर आपके municipal, नगर निगम जो रहते हैं, ठीक है, तो पंचायती राज और नगर निगम, यादि मूनिसिपल और पंचायती राज वाले जो यह local जो बोडिस होते हैं, उनका जो चुनाओं है, वो कौन कराता है, state election commission, हर राज्यों में अलग से एक निर्वाचन आयुकत रहेंगे, clear है, अपने-अपनी state के अलग-अलग क्या रहते हैं, निर्वाचन आयुकत रहते हैं, वो करवाते हैं, लेकिन राज्यों के जो विधान सभा चुनाओं है, local है, आपके state assembly के जो चुनाओं है, वो कौन करवाएगा, वो आपका constitution में जिसका mention है, constitution के आपके जो parts रहते हैं, आपके जो articles रहते हैं, वहाँ पर जिस जो mention रहता है, उनको बोला जाता है, समवैधानिक, और जिसको किसी amendment के थुरू या फिर बोल सकते हैं, अलग से law बना कर pass किया जाता है, या फिर लाया जाता है, जैसे आपने सुनाओं का N NGT, clear है, National Green Tribunal, तो ये क्या है, ये अर्धनियाईक संस्ता है, ये हलाकी constitution में mention नहीं है, बट सरकार दवारा ही क्या किया है, इसको bill will pass करके, जो भी करके, amendment करके, इसको बनाया गया है, ठीक है, तो ये constitutional body में नहीं आता है, तो अलग-अलग bodies है, कई बार question पूछा जाता है, क इसको detail में आप constitution वाला जो part है, आपन वहाँ पर पढ़ सकते हैं, ठीक है, इस जो commission है, इसमें एक जो होता है, आपका मुख्य चनवायवत या नहीं, आपका होता है, चिफ election commissioner, ठीक है, और दो election commissioner रहेंगे, और एक रहेगा आपका chief election commissioner, ठीक है, इसके पहले क्या था, 91 के आस इसको change किया गया, फिर 1 प्लस 3 हुए, बाद में इसको 1 प्लस 2 कर दिया गया, चिक है, तो ये था आपका election commission, चिक है, आगे हम देखेंगे, अपना जो next news है, वो है कि प्रधान मंतरी मोदी ने अभी एक उत्सो की शुरुआत की जिसका नाम है, टीका उत्सो या टीका करन उ इसको उत्सो बोलना चाहिए, नहीं बोलना चाहिए, और इतना याद रखेंगे कि 11 तो 14 अप्रेल को, ये इस mission की शुरुआत की गए थी, यह date क्यों चुना गया, especially 11 तो 14 तो याद रखना, 11 जो अप्रेल था, वो था आपका महात्मा जोती राव फुले जी का जन्मदीन, चाहिए, और 14 तो आपको पता है, चाहिए, फादर आप कंस्टिटिशन, डाक्टर भीम राव अमबैटकर, तो इन दोनों के जो जन्मदीन है, यानि जहनती है, उनके बीच में ही इसको क्या गया था, चाहिए, थोड़ा सा नजर डालेंगे कि दोनों कौन-कौन थे, दोनो जो इसमें बोला जाता है, उनके उत्थान के लिए एक समाज की स्थापना की थी, इनका मानना था कि ये जो परंपुरुष ने जो बनाया है, सभी सेम है, हम सब एक हिश्वर के हम संतान है, तो ऐसा किसी भी टाइप का डिस्क्रिमिनिशन नहीं होना चाहिए, बिलकुल सही इंपॉर्टेंट है, इस्पेसली फॉर लेडिस, आप याद रखे, जितने भी लड़कियां हैं, जो अभी वीडियो देख रहे हैं, अगर आप पढ़ रहे हैं, आप इस एजुकेशन के इस तरह पर हैं, और बहुं सारी लड़कियां जो हैं हमारी जो लेडिस बहने, माता हैं, बहने आज बड़े-बड़े मुकाम पर हैं ना, उस पोजिशन पर पहुंची है, तो कहीं ने कहीं इनका रोल बहुंत इंपॉर्टेंट है, लड़कियों को उस समय पढ़ने नहीं दिया जाता था, तो इन्हों ने उसके खिलाप एक, जाना आंदोलन या फिर बोल सकत हैं, उसमें भी ये सारी चीज़ें दिखाया जाती हैं, कि किस तरह से पहले उनको स्कूल ना जाने दिया जाता था, एक समय था जब इनको वोटिंग का धिकार नहीं था, तो वो सारी चीज़ें थी हैं ना, तो लड़कियों के स्पेशली एजुकेशन के लिए, इन्हों न सत्य शोदक समाज पूछा जाता है, जर्य ठीक है, दूसरे जो हमारे महापुरिष्टे वो हैं, जिनका जन्म हो था, 14 अपरेल को Dr. B.R. अमबैड कर, देखिए, Constitution के लिए कि बहुं से लोगों में गलत भावना रहती हैं, कुछ चीज़ें रहती हैं, कि क्या बलते हैं, इन से पहले वो व्यक्ति होंगा, जो मैं इसको जलाओंगा, इन्होंने ये भी कहा था, कि कोई भी Constitution कितना भी अच्छा, कितना भी सुन्दर क्यों न हो जाए, जब तक उसको अमल में लाने वाले लोग, यानि जो उनको implement कर रहे हैं, वो लोग अगर अच्छे नहीं होंगे, त तो मोटा मोटी तौर पर हम ये कह सकते हैं, कि जो अबी हमारे फिलहाल-फिलहाल में जो लोग बैटे हुएं, वो क्या इसका अतिकरमण कर रहे हैं, क्या इस चीज को अन लोग overlap कर रहे हैं, तो वो कर रहे हैं कि नहीं, वो इनका कहना था, ठीक है, ये भाई, जो भाय साब ह होता है तो मैं ही वो पहला व्यक्ति होंगा जो इस पर क्या करूँगा जलाओंगा अपन देख लेते हैं क्या कहा है इनके बारों इस शौट में 1891 में महु में इनका क्या हुआ था जन्म हुआ था मंद्य प्रदेश में ठीक है साथी साथ इनको father of constitution भी बोला जाता है और ये अध्यक्षय थे किसके drafting committee की जब constitution बन रहा था जब भारत का constitution बन रहा था बहुत समय लगा लोग बोलते कि copy paste है भाई copy paste नहीं है उसको भी करने के लिए आपको समय चाहिए होता है आप ये जो वीडियो भी देख रहे होंगे एक घंटे के वीडियो रहता है लेकिन इसके प साथी साथ भारत के पहले कानून मंत्री थे यानि फर्स्ट लॉग मिनिस्टर ऑफ इंडिया बाद में उन्होंने फिर हिंदू कोर्ट बिल और बहुं सारी चीज़ों के इस्तिपा भी दे दिया था उसका चर्चापन हिस्ट्री वाले चेप्टर में जो भी faculty रहेंगे वो क अगे आपन देख रहे हैं कि इन्होंने जो आपका गोल में सम्मेलन हुआ था यानि राउंड टेबल जो conference हुआ था उसमें भी क्या क्या था पार्टिसिपेट किया था अकेरे व्यक्ति थे भारत के जो की तीनों round table conference में यानि गोल में सम्मेलन में क्या क्या थे इन्होंने पार्टिसिपेट किया था ओके चीक है और last but not the least इनको 1990 में 1990 में भारत का सर्वस्रिष्ट पुरुषकार है जिसको बूल जाता है अपका भारत रत वो उनको मरणोपरांत उनको दिया गया था चीक है तो यह भी पूछा जा सकता है कब दिया गया था तो 1990 में बहुँ सारे जनायक है बहिश्कृत भारत है समता है जनता है यह सब इनके क्या है प्रमुक पत्र पत्रिका है जो उन्हें क्या किये थे समय समय पर पब्लिश किये थे clear चलिये तो यह था आपका कुछ ठीका उत्सों से संबंदित अगला जो हम चर्चा करने वाले हैं यह करंड को दितिहास में 102 साल उसके पूरे हो चुके है जालिया वाला बाग है आप कभी गय होंगे है ना कहां पर है यह अमरित सर में ठीक है अब जाएंगे स्वायन मंदिर के पास ही है ठीक है तो वहाँ पर हुआ क्या है अमरित सर में जर्रल डायर जो था आपने सुनाओगा हिस्ट 39 को क्या हुआ था लगभग 10,000 ठीक है लगभग 10,000 से अधिक जो बच्चे बुड़े है ना महिलाएं इन लोग क्या किये थे वहाँ पर एक सेलिब्रेट कर रहे थे किसके लिए जो सैफूदीन कुछलू है और डाक्टर सत्यपाल है ठीक है इन दोनों की रिहाई के लिए म इतर मंतर और वहाँ पर करते है ठीक है तो उनके रिहाई के लिए वहाँ पे शान्ती पूर्ण तरीके से है कोई arms ammunition नहीं था उनके पास बिल्कुल शान्ती पूर्ण तरीके से वहाँ पर एकठा हुए थे और ये दुश्च आदमी क्या नाम था इसका जररल डायर ने ये क् अभी तरफ से उसने घेड दिया क्या किया ये जैसे कि आपके entrance होता था ठीक है entrance पर पहुंचा ये पूरा ब्लॉक था यहाँ पर बीच में यहाँ पर एक चोड़ा सा कुवा था आप कुवें पर जाके देख सकते हैं वहाँ ऐसे बना हुआ है पूरा शहीदों का ठीक है औ और क्या किया यहाँ से लगा था रंदा धुन बोलिया बोला कि भाई बैठो और सबको मारते चलो जो आपको बच्चे बूढ़े जो मिरते सबको क्या करो मारते चलो कुछ लोग जान वचाने के लिए कुवें में कुदे लेकिन कितने लोग बचेंगे ठीक है तो पूरी इ घैसर ए हिंद चीक है और जो गुरू जी रबिंदर नाट तैगर इनकी जो उपाधी थी नाइट हुड चीक है तो इन्होंने अपनी जो उपाधिया थी वो क्या कर दे थी त्याग दी इसके विरोध में कौन से इस जालिया वाला भाग हत्यकांट के विरोध में सांति-उ- उस समय ब्रिटिश शरकार थी, ठीक है, तो उन्होंने एक आयोग का गठन किया था, जिसका नाम था हंटर कमिशन या फिर हंटर आयोग, तो ये भी पुछा जा सकता है, कि जालिया वाला बाग से संबंधित, एक आयोग, मतलब जाच आयोग, ठीक है, और ये इतने बेशरम ल आठवा जो हमारा जो आपका न्यूज है, वो होने वाला है, जो 74th, 2021 को जो दिया गया है, वाफ्टा अवार्ड, ठीक है, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें थी, कौन-कौन सी फिल्मों को बेस्ट जो फिल्म है, उनका अवार्ड दिया गया था, वो अपन थोड़ा सा एक न नो-मैड-लैंड को याद रखना, ठीक है, अब देको कई बार यह होता है, जो मुवीज देखने के शौकिर रहते हैं, वो तो खैर देखते ही है, ठीक है, जो जो बेस्ट फिचर रहते हैं, तो अपन क्या घस्तिक बार्ड टाइम निकाल के देख सकते हैं, अगर अपने पा परगट होने वाले हैं लोग, यहाँ पर बेस्ट अक्टर को जो ओवर्ड मिला था, वो था एंथनी हॉपकिन्स, ठीक है, एक गुड़े अक्टर है, बेस्ट अक्टरिस यह मिला था, आपको फ्रांसिस मैग डॉरमैड को मिला था, यह जो महिला परगट हुई है, ठीक है, यह बेसिकली चैनिज मुल्की हैं, बट वहां रहती है, ब्रिटिश में, तो यह है, ठीक है, यह जो यह दिख रहे हैं, आपके एंथनी हॉपकेंस, और यह जो मैडम ही है, आपकी फ्रांसिस मैग डॉरमैड, ठीक है, यह आपको फोटो तो नहीं पुछा जागे एक्जाम म है, आपके इंदसिस, इस मुवी की हिरोई, ठीक, चलिए, सबसे लास्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी तक अगर आपने वीडियो को कंटिन्यू देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, यहां पर मिसमत करें, बहुत इंपॉर्टेंट, यहां पे एक कंसेप्ट है जिसके बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं, क्लियर है, तो भारत सरकार ने क्या, sorry, RBI ने क्या किया, अपनी एक मौदरिक निती जारी की, यह हर त्री महने में क्या करते हैं, जारी करते हैं, ठीक है, चार क्वार्टर बिसम का होता है, जिसमें क्या किया जाता है, यह मौ लास्ट जो था उसमें चेंज नहीं किया ठीक है तो जो रोपे रोड था वो था आपका फोर परसेंट रिवर्स रेपो था 3.35 ठीक है आपका जो MSF था ना Marginal Standing Facility Rate जो थी वो थी सिमान ठीक है यह था आपका 4.25 ठीक है यह बेंक रेट था वो भी था आपका 4.25 ठीक है देखो यह डेटा आपको नहीं पुछा जाएगा कि किसमें कितना था एंड ओल क्या था हाँ जो अंचेंज रहते हैं जो हाना चेंज नहीं हुए रहते हैं उस प मनलब उसको चेंज नहीं किया उदना ही रखा है ओके तो चले मैं थोड़ा सा शॉर्ट में आपको बता देता हूँ हलाकि एकॉनमी का पार्ट है फिर भी आपकी जानकारी के लिए आपको पता रहना चाहिए कि भाई यह रेट क्या क्या होते हैं कैसे कैसे इसका यूज होत बैंको का बैंक जो सभी बैंक है उसका बाफ होता है यह मेन होता है यह होता आपका RBI फिर दो बैंक मिलेंगे आपको जरली बाद में एक होता आपका सरकारी बैंक और एक होता आपका प्राइवेट बैंक आप चाहो तो इसको सरकारी मालो चाहे उसको सरकारी मालो आपकी ए यह आपका सरकारी bank सरकारी नहीं जिनको बोला जाता है आपका nationalized bank अभी तो भाई हाली फिलाल में संक्या बहुत ही जादा कम बारा हो गई है घट गई है अभी और merger होने को है धिरे-धिरे की संक्या और कम हो जानी है उसके बात होते हैं आपके private bank जो लूबाते हैं आपको, अच्छे च्छे ओफर्स देखें, चिक है, तो अपन बान के चलती है, आपका गवर्मेंट का है, नि नेशनलाइज बैंक है, और ये सारे कौन से, नेशनलाइज ये भी रहते हैं, ये प्राइवेट बैंक होते हैं, जिसका निजी हाथों में, आप सबसे पहले मैंने बताया था, रेपो रेट, जो तीन रेट था, अपन पहले उस पर चर्चा करेंगे, है ना, पहले की जो तीन रेट है, उसके बाद में आपन देखेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे, ठीक है, फिर बैंक रेट देखेंगे, और हम बत देखेंगे, MSF, और सबसे last में आपन देखने वाले हैं आपके reverse repo rate चिक है चलिए तो शुरुआत करते हैं one by one चिक सबसे पहले प्रगट हो ये भाई शिवगामी देवी जी चिक है ये आ गई ये हैं आपके RBI ये दोनों हैं आपके bank कोई साभी bank ले लो commercial banks भी इनको बोला जाता है चिक है तो क्या करता है जो RBI होता है वो क्या करेगा इन दोनों bank को clear है जो मंगेगा चिक है इन दोनों bank को क्या करता है एक interest पर यानि एक ब्याज दर पर क्या देगा पैसा देगा ठीक है क्यों देगा पैसा सीधी सी बात है RBI क्या होता है बैंकों का बैंक होता है सारा पैसा आजामा होता है ठीक है और दूसरा चीज ये भी government भी हाना जो रहती कई बार RBI से क्या लेती है पैसा उधार लेती है अपने नियूज में सुना होगा कई बार है ना 1.74 लाग करोने इंडॉल ऐसा की government ने लिया तो RBI जो होता है main cashier खचांजी होता है जिसके पास पैसा भर-भर के रहता है ठीक है वो क्या करता है बैंकों को loan देते हैं या कई बर क्या देते हैं amount देते हैं किस एक particular interest या particular एक rate पे ठीक है तो जिस rate पे है ना देखिए तीन आपके समय या फिर तीन समय अधार पर rate को टाय किया गया है सारा का सारा जो रहता है किस्सा सिर्फर समय का है repo आ जाएगा ठीक है MSF आ जाएगा ठीक है और यह का आएगा आपका bank rate जो सबसे ज़्यादा common और प्रचलिट शेप्द है वो होता है repo rate ठीक है जरली 2-14-15 दिन के आसपास होता है ठीक है पकवाड़े भर का clear है तो जिस rate पे देंगे कोई बड़ा चीज नहीं है hypothetical चीज नहीं है बिल्कुल simple चीज है तीनो का तीनो rate ही है जो थोड़े कम समय के लिए रहता है 2-14-15 दिन के लिए पकवाड़े भर के लिए वही कहला है आपका repo rate कौन देगा RBI देगा किनको इन बैंकों को जनता को अभी घुल जाओ जनता पर आपन बाद में आने वाले हैं अभी केवल RBI और सिर्फ बैंक के बीच चल रहा है कम समय के लिए दे रहा है बिल्कुल कम समय के लिए overnight कई बार होता है कि बैंकों के पास ऐसा हो जाता है कि बाई बिल्कुल कंगाली वाले सिती आ जाती दिवाली वाले सिती तो overnight जो आपका दिया जाता है इंट्रेस्ट या फिर बोल सकते है जब पैसा देगा तो जो इंट्रेस्ट लगेगा उसको बोला जाता है आपका MSF याद रखना यह होता है आपका overnight के लिए या फिर बोल सकते हो for one day only one day भी नहीं रहता है उसमें one night के अंदर के आपको return करना होता है तो जो overnight के रहता है वो होता है MSF यहाँ पे दो terms आएंगे एक होता CRR और SLR उसको पर बाद में देखेंगे अपन फिर एक होता है आपका bank rate यह long term के लिए लिया जाता है इसके लिए long term के लिए मतलब लंबे समय अधी के लिए जब लिया जाता है तो उसको बला जाता है bank rate फिर से में एक बार short में बता रहा हूँ repo rate क्या होता है 2-14-15 दिन के लिए जाता है पकवाड़े भर के लिए MSF क्या होता है Overnight के लिए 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 बिलकुल कम समय होते के लिए बहुत ही कम अलपकालिक रिने बोलते है और bank rate होता है यह long term यानि लंबे अधी के लिए लिए जाता है सब चीज वही है कौन दे रहा है यहाँ पर RBI दे रहा है और सब का जो rate रहता है कितना percent देगा 4 देगा 4.5 देगा और कितना देगा वो depend करता है वो कौन देगा करता है RBI हर तीन मेहने में क्या करते है यह इसको update करते है तो यह थे आपके सारे rate clear? अब आते हैं हम लोग reverse report ठीक? अच्छा एक और चीज़ आप यहाँ पर आ जाते हैं जनता को भी थोड़ा शामिल कर लेते हैं अब लोग ठीक है इसको क्यों चूपते रखे हैं? तो क्या होता है suppose जैसे इन्होंने 4 percent rate से दिया इनको भी देंगे वाई से कोईन के साथ वो नहीं करेंगे तो दोनों को इन्हों 4 percent rate पर दिया अब यह bank आ गया ठीक है suppose अपन यह ले लिए यह SBI हो गया इधर अपन ले ले लेते हैं HDFC ठीक है ICICI Axis and all यह सारे private bank इन लोग क्या करेंगे जनता को लुभाने के लिए कि भाई आईए हमारे पास पैसा है आप loan लीजिए आपको भी देखा होगा फोन पर फोन आ तो आगे भाई मेरे पास यह offer वा फलाना फलाना तो क्या करेंगे जनता को इन लोग लुभाएंगे लेकिन जनता किसकी जमानती है आपको पता ही है ओके बोलने की ज़रूरत नहीं है तो जनता को लुभाते हैं अब एक चीज याद रखना अगर ये 4% पे दे रहा है तो ये भी क्या करेंगे इनको कुछ न कुछ लोन देंग रता है कई 7% रता है तो हमीशा आपका ज्यादा रहेगा किस से जितने में उन लोग ले रहे हैं सिदी सी बात अगर कोई बिजनेस करते हैं कोई भी किसी की बिम्यवात करूं साथ भाजी वाले की अगर मैं बात कूनों अगर वो 40 रुपय में कद्दू लेके आता है कोई ने पढ़ा होगा न कि करो ना कि करण उस rate को क्या किया गया था and change मतलब ज़्यादा उसमें ज्वरी उसमें चेंज नहीं किया गया था तो अगर इस rate को मैं थोड़ा और कम कर даूं 3% पर कर दूँ तो ये भी क्या करेगा इस rate को भी 3% से थोड़ा कम करेगा मतलब सीधी सी ब घटा देते हैं repo rate को ठीक है लेकिन अगर लगता है कि भाई market में इतना सब के सब खरीद रहे हैं सब के सब खरीद रहे हैं थोड़ी सी सिदीक समान्य नहीं हो रही थोड़ी सी अना गंबीर हो जारी तब क्या करते हैं control करने के liquidity को यानि money को जो rolling हो इसको रोकने के लिए इन लोग क्या अगरतने rate को बढ़ा देते हैं जब ये rate बढ़ाएगा तो obviously बात है ये भी rate बढ़ाएगा भाई अगर उसको बोलेंगे कि नहीं आप हम इतने में दे सकते हैं करके तो ये भी तो terms and condition रखेगा न वो अपने जब से तो देगा नहीं तो ये आपका खेल होता है कि कब इसको बढ़ाना है कब इसको कम करना है अब आते है reverse rate पर तो reverse rate क्या होता है जो क्या बलते है आर बिआ ही रहती है ना वो इन बैंकों से यानि आपके nationalized bank यानि government या फिर सरकारी या ठीक है या फिर जितने भी private bank है उन से क्या करते है पैसा देते है पैसा लेते है अब ये पैसा क्यों लेते है भाई उनके पास तो full पैसा है तो क्यों चीए पैसा ठीक है तो होता क्या चीज है कई बार आपने देखा होगा बैंकों में दो से तीन दिन की छुट्टी रहती है या कई बार लंबे हरता लिया कुछ भी चीज़ों को लेके क्या होदे जररली छुट्टी हो जाती है तो उनके पास जो पैसा जमा है इनके पास बैंकों के पास ठीक है तो उस पैसे को क्या करते here भाई मेरे पास कैश मेरे किस्टमर क्ले है कोई ग्रहाक आएक नहीं तो क्या होगा कम से कम एक या दो दिन का क्या बन जाए मेरे को ब्याज बन जाए तो उस rate पर क्या करते है इन लोग RBI को बोलते हैं भाई तुम रखलो करके तो RBI क्या बोलेगा भाई मेरे पास तो पैसे है मैं क्या करूंगा रखके करके तो वो क्या करता है? उसको रखना पड़ता है, यह एक rule रहता है, अगर यह नहीं करेगा, तो क्या होजाएगा पूरा का पूरा यह balance गड़वडा आ जाएगा, तो इसलिए क्या करता है? हमेशा देखना, आप जब देखोगी, जो rate रहेगा ठीक है? रिवर्स रेपो जो रहत में दे सकते हो तो दो इसलिए जो reverse रेप होता है वो क्या होता है हमेशा कम होता है ठीक है बैंकों के पास क्या होता है कि पूरा का पूरा चीज इन लोग ना दे दें है ना यानि पूरा का पूरा चीज वहाँ पर जमान करके अपना ब्याज ना बढ़ाले करके दो terms आता है जिसको बोला जाता है CRR यानि cash result ratio और एक होता है SLR यानि statutory liquidity ratio ठीक है मतलब जितना पैसा है ठीक है जरली ये 3% CRR होता है और 18 से 20% के लगबग आपका SLR होता है ये आपका change होते रहता है retail में देखेंगे यहां करेंगे तो पूरा फिर यहां पर lecture EC में चला जाएगा ठीक है तो इन ratio को maintain करना होता है किनके द्वारा इन दोनों bank के द्वारा ठीक है अब क्यों करना पड़ता है suppose कोई ग्राहक आ गया अब जैसे बाबु भी आ गया अपने है public का ठीक है तो पैसा अगर यहां पर जमा है और यह जैसे नीराव मोधी टाइप ठीक है या फिर आपके मालिया टाइप निकल लिया अपन कहीं ठीक है बदर चरह आपको उतना सारा पैसा फस गया तो वो चीज ना हो करके यह जो bank है ठीक है आपका क्या fraud या फिर दिवालिया थाबित हो तो यह जो बबू भीया जब आएंगे कि भाई मेरे को पैसा दो तो अगर यह ना दे पाया तो कौन देगा उसको RBI बोलेगा कि BIA यह लो तुम्हारा यह पलाना यह चीज तुम दो उनको और अपना तुम्हारा किस्सा कहानी अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए और सांधी साथ हम एक नया चीज भी चालू करने वाले हैं जो भी करन्ट अफ़ेर्स होता है जिस विक का तो उसमें हम लोग आपको MCQ भी देंगे उसी वीडियो में चीक है तो तयार रहे आप नेक्स्ट वीडियो के लिए और प्लीज लाइक और शेयर करते चलिए घ्यान रखे अपना आप और सभी का मिलते हैं आपन नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैभारत